दूस्तो नमस्कार UPGK के part number 27 में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है दूस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमें अनकेडमी पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर आप जाके हमें फॉलो कर सकते हैं तो पहला question है दोस्तो हमारा यहाँ पर उत्तर प्रदेश की अधिकांस नदियों का प्रवाह किस दिसा से किस दिसा की और है यह जो पार्ट है यह है अपवात अंत्र जील सिचाई तथा भूगर जल से तो यहाँ पर उसी से related जो है question है वह आपको मिलेंगे तो पहला question है उत्तर पादेश की अधिकांस नदियों का प्रवाह किस दिसा से किस दिसा की और है तो उत्तर प्रदेश की जो अधिकांस नदिया है उनका जो प्रवाह है दोस्तो उत्तर वश्यम से दच्छिर्पूर हो है यानि कि option number जो 2 है वह बिल्कुलarent हो जाएगा दोस्तों आते हैं अगले क्qu piace decision पर हमारा उद्गम स्रोतों के आधार निया पाई जाती है तो दोस्तों उद्ग्म स्रोतों के स्थान पर उत्तरप्रदेस में 3 प्रकार निया पके जाती है तो option number भीलकुल correct हो जायेगा पहला होता है हमारा हिमाली के बिबिन स्रेडियों से निकलने वाली नदिया, जैसे गंगा, यमना, काली, रामंगा, घागरा इसके अलावा दूसरे प्रकार होती है उत्तरपजेश के मैदानी शेत्रों में श्थित, feat हnoc तो वा दल्दली छेत्रों से निकलने वाली नदिया और इन में अगर हम बात करें कौन-कौन से नदिया आती है जैसे गोमती हो गई और रिड़ा हो गई इस सब नदिया हमारे दूसरे परकार में आती है और तीसरे की बात करें तो तीसरा होता है हमारे उत्तरप्रदेश के द प्रवेस करती है तो दोस्तों यहाँ पर जो option no.3 यानि की बिजनोर है वो बिल्कुल correct हो जाएगा जी यहाँ सिवालिक स्रेडी को काट कर गंगा जो है रिसी के से हरिद्वार में बहते हुए फिर उत्तर प्रदेश के बिजनोर जिले से प्रवेस करती है इसलिए option no.3 है बिल बख नंदा नदी का जो मिलन अस्थल है वो क्या है बहुत यह देव प्रयाग है इसलिए option no.1 है बिल्कुल correct हो जाएगा आते हैं अगले question पर उत्तर प्रदेश का कौन साजिला गंगा के किनाजिस्थ नहीं है उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला गंगा किनाजिस्थ नहीं ह । दो किस नदी को दोस्तों? गंगा नदी को फर्स्ट trademark संख्या ॏ doc फर्स क्रेक्ट हो जाएगए। इलहाबाद से हल्दिया तक के भाग को राश्टिय जलमार्ग संख्या एक घोषित किया गया है इसकी कुल नंबाई पुछे आती है तो 1620 किलो मीटर है और यहाँ देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है वरतमान में कुल 6 राश्टिय जलमार्ग अपने भारत देश में ह अगला कुशन है यहाँ पर गंगा का उद्गम कहां से माना जाता है तो दोस्तों जो गंगा का उद्गम है वो गंगोत्री से माना रहता है इसलिए और जो 3 है वो बिल्कुल करेट हो जाएगा भागी रथी उत्तरकंड के उत्तरकासी जिलमें गंगोत्री ग्लेसियर के गो के उद्गम अस्थल हिमाले में नहीं है तो दोस्तों यहां पर किनके उद्गम अस्थल हिमाले में नहीं है तो यहां पर जो गोमती नदी है और बेतवा नदी है जी हां गोमती नदी दोनों नदियों के उद्गम अस्थल है वो हिमाले में नहीं है क्योंकि गोमती नदी जो ह करके कुमरा गाव नामक स्थान से निकलती है तथा हमीरपुर के निकट यमना में जा करके मिल जाती है तो यह दोनों आपसे नमारे जो है इनका जो उद्गम अस्थल है वह माले में नहीं है जबकि राम गंगा और सारदा का है तो यहां पर देख सकते हैं आपसे नमबर जो थरी एक वा तीन दोनों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आते कोशन नमबर दस पे भारत की सबसे बड़ी नदी सबसे बड़ी वाह नदी है देखो सबसे बड़ी वाह नदी को नहीं पूछा जा रहा है तो प्रसंगत नदियों की जो वाह नदियां यहां पर देखी जो दि उसे बड़ी इखी जाएगा जंद सबसे बचस्टाइब सबसे घरिण नद सबसे बड़ controls फो जो वाह नदी नदी कोशन नम फ़त गरति है इसी बांके प्रस्तांगा निए डाउट आपसा नमबर जो इसका पहला है गोमुख हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट क्वेश्चन नमर 12 है यमुना नदी का उद्गमस्थल है वो क्या है बंदर पूछ जी हां यम्ना नदी का जो उद्गमस्थल है वो बंदर पूछ के पश्ची में ढाल परिस्थित यम्नोत्री यम्ना नदी उत्तरप्देश में कहां से प्रवेश करती है यह हमारा प्रवेश करती है सहारन पूर से इसलिए आपसा नमबर जो फर्स्ट हो बिल्कुल करेट हो जाएगा और मैंने आपको पिछले कोश्चन में इसायत पूछा भी था कि उत्तरप्रदेश का सबसे उत्तर प्रवेश करती है तो यम्ना नदी दोस्तों जो है यह हमारा इलहाबांद में जाकर कि गंगा में मिल जाती है तो आपसा नमबर जो थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझगे आते हैं गले कोश्चन पर 15 कोश्चन है राम गंगा नदी उत्तरपदेश के किस जिल जिले से राजय में प्रवेश करती है तो यहां पर देखे किस जिले से अगरम बात किया जाए तो यहां पर जो बिजनोर जिला है यहां से प्रवेश करती है तो आपसा नमबर दो इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और अगर इसके पर तो बात करें तो यहां पर इसका तो एंसर होगा राम गंगा जो नदी है वो पौड़ी जिले के दूधा तोली परवत के जलागम चेत्र से निकलती है तथा बिजनोर जिले के काला गड़ किले के निकट मैदानों में उतरती है समझगे Qv16 है काली जया उतर-प्रदेश क κिस जनपत्र नदी राज में प्रविस करती है तो ढेले प्रविस करती है इसका आपस नबर 3 जो है बिलेकिल करेक्ट हो जायएगा Q17 है आपका घागरा नदी का उद्गा मस्थल कहां से है तो जो जो घागरा नदी है जिसको हम करनाली नदी की नाम से जानते हैं तो इसका जो उद्गा मस्थल है उद्गा मस्थल बूच रहा है तो दोस्तो जो घागर नदी है वो तरपतेश के लखीम पुर्वा बहराईज की सीमा बनाते हुए राज में प्रविस करती है तो यहाँ पर आपसा नमबर जो दो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कौशन नमबर 19 है कौन सा जनपद रापती नदी के किनारे इस्थित है रापती नदी के किनारे कौन सा जो जिला है वो इस्थित है इसके मुख्य सायग नदिया जो है नदी रहडी है जो कुररणफुर में राक्ति के बाई और मिलती है आते हैं क्यूशनमर20 पे तो क्ऊसिनबर20 नदी का है तो दूस्तों गोम्ती जो है वह एक इस्थलिये नदी है और इसका जो उद्गमस्थल है वह है पीली भीत इसलिए स्का उसनमर जो फॉर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझे के दोस्तों आते हैं अगले कॉशशन पर इसके अलावा मैंने आपको काली नदी के बारे में बताए था जो की पीली भीदी जीले में अपने क्या होते हैं जनपस से प्रवेस करती है अपने उत्रपवेस में और गोम्ति नदी जो ओधकरम अस्थल है वह भी पीली हो जाएगा कोशन नमबर 22 control न्दी का उद्गर मस्थल कहां है तो दुस्तो चंबर नदी का उद्गर मस्थल है वो हमारा मद्य प्रदेश है जी हैं अफ़सर नमबर जो इसका दो है वो बिलकुल करेक्ट हो जाएगा मद्य प्रदेश में उन दोर के पास महू नामक इष्ठित जना पाव पहाड़ी से हुआ है चंबल नदी का उद्गमस्थल कोईशन नमर तेज़ है चंबल नदी राजी के किस जनपत के पास यमना से मिल जाती है तो दोस्तो बहुत ही important question है और यहाँ पर जो चंबल नदी है और अपने राजी के इटावा जनपत के पास यमना से जागर के मिल जाती है तो इसका option number जो first है वो बिलकुल correct हो जाएगा Question number 24 पर आते हैं बेतवा नदी किस जनपत में यमना नदी से मिल जाती है तो दोस्तो जो बेतवा नदी है basically इसको संस्कृत में बेतरवती कहा जाता है और यहाँ मद्र प्रदेश में भोपाल के दच्छिर पस्चिम से निकल कर भोपाल, गौालियर, ललितपुर, जासी और जालाउन से होती हुई हमीरपुर के निकट यहमना नदी में जाकर के मिल जाती है इसलिए इसका जो आप्सन नंबर कौन सा दो है हमीरपुर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा इसकी जो कुल लंबाई है वो 480 किलोमीटर है अब आते है हैं आज की होमर्क पर आजका होमर्क है बिहार जल्बरपात है तो अब को कमेंट करके बताना है किस नदी पर बना हुआ है तो गैस आज की वीडियो में तरह इतना ही एकर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल पर नए हैं तो रेट कलर के बटन को दबा करके सब्सक्राइब करना मत भोलिएगा तो अब एक लिए बबाय टेक केर जैहिन जै भारत